ओके, इस वीडियो में हम देखेंगे important question of complete book class nine physics के। क्लास टेन physics के तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट बुक के अपलोड कर दिए गए हैं यूट्यूब चैनल पे। अब बारी है नाइन्थ क्लास की, यूनिट नंबर वन है नाइन्थ क्लास का फिजिकल क्वांटिटीज़ एंड मेजरमेंट। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए। अब ये जो वीडियो होगी इसमें तमाम जो लॉन्ग या शॉर्ट क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर में, जो कि चैप्टर के दरमियान में, कुछ तो होते हैं चैप्टर के एंड में और न्यूमेरिकल उनकी वीडियो अलग होगी, लेकिन ये तमाम लॉन्ग एंड शॉर्ट जो कि चैप्टर के दरमियान से आ सकते हैं। ठीक हो गया। आ, पहला यूनिट आप लोगों का है physical quantities and measurements. Start करते हैं इसे। अच्छा, इसमें आप सब बच्चों ने शॉर्ट के लिए बेस एंड डिराइव क्वांटिटीज़ तैयार करके जानी है और इनका डिफरेंस भी तैयार करना है। ठीक हो गया कि इनमें डिफरेंस क्या है, इनकी डेफिनेशंस ये भी लिखी हुई हैं, इनकी एग्जांपल एक एक कर ली, जैसे power, energy, work derive quantities हैं, intensity of light, current, temperature, length, mass, time base quantities हैं। ये आपने इनका डिफरेंस के साथ तैयार करके जानी है। इसके बाद आपके पास ये टेबल आपको आना चाहिए जिसमें बेस क्वांटिटीज़ और डिराइव क्वांटिटीज़ जैसे डिराइव हैं। उसके बाद ये बेस क्वांटिटीज़ का टेबल, इसमें कौन कौन सी क्वांटिटीज़ आती हैं, प्रीफिक्सेस जो मेन मेन हैं, kilo, mega, giga, pico, nano, ये याद करने हैं आपने। साइंटिफिक नोटेशन की डेफिनेशन और उसकी एग्जांपल, जैसे कैसे कन्वर्ट करते हैं, जैसे six two seven five zero है, इसको कन्वर्ट करके क्या वैल्यू बनेगी। इसके बाद आपके पास आ जाएगा वर्नियर कैलिपर। अब जो वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज है, इनकी आपने डेफिनेशन, ये कहाँ तक मेजर कर सकते हैं इन, और इनका फार्मूला, इनका लीस्ट काउंट आपको लाजमी फिंगर टिप्स में होना चाहिए ऑब्जेक्टिव के लिए भी, कि लीस्ट काउंट कितना होता है वर्नियर कैलिपर का, स्क्रू गेज का कितना होता है, इनका ज़ीरो एरर कैसे चेक करते हैं प्लस माइनस के साथ। इसी तरह आपके पास स्क्रू गेज आएगा आगे, ये स्क्रू गेज है, इसके मेन मेन कंपोनेंट्स क्या हैं, इसका फार्मूला लीस्ट काउंट का क्या है, डायग्राम, मतलब इसकी जो मेन मेन ख़ास तौर पे जो ज़ीरो एरर है या लीस्ट काउंट है वो लाजमी आना चाहिए आपको। बाकी आपके पास आ, जो इस चैप्टर में है, वो है आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर्स। सिग्निफिकेंट फिगर अगर आप पूरे टॉपिक के बजाय ये टेबल याद करके चले जाएं सब बच्चे तो इनफ है। इसके नीचे पॉइंट भी दिए हुए हैं नंबर वन नंबर टू, लेकिन मैं हमेशा जब भी पढ़ाता हूँ तो यहाँ से पढ़ा देता हूँ ताकि ये इजी भी हैं, इनके साथ एग्जाम्पल भी लिखी हुई हैं और याद भी इजीली हो जाते हैं बच्चों को। तो आपने सिग्निफिकेंट फिगर जैसे मर्जी आपको नोट्स बनवाए गए हैं या बुक से आपने इसके मेन मेन पॉइंट्स याद करके जाना है लाजमी। ठीक हो गया? तो सिग्निफिकेंट फिगर आपको लाजमी आने चाहिए। सेकेंडली इस चैप्टर के क्योंकि ज़्यादातर अंदर से इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, लेकिन ये कि जो इसके न्यूमेरिकल्स हैं वो आपने न्यूमेरिकल की एक अलग वीडियो भी आएगी, लेकिन ये लाजमी आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ये आपने सारे करके जाने हैं शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए। ठीक हो गया? अब इसके बाद आप लोगों ने इसके बाद आप लोगों ने ये आ, कुछ क्वेश्चन है शॉर्ट, इनकी भी मैं estimate your age in seconds, what is the relation between pico nano, ये ये जो क्वेश्चन है ये आपने लाजमी करने हैं। ठीक हो गया? What what do you understand by the zero error. Okay, next chapter पे जाते हैं। Unit number two, dynamics, sorry kinematics, dynamics third chapter है। अब इसमें आप लोग सबसे पहले तो आपने किताब की जो ब्लू ये पिंक बॉक्स हैं ये तमाम प्रिपेयर करने हैं, जो डेफिनेशंस हैं, जितनी भी पिंक बॉक्सेस हैं जिनमें यूनिट्स आ जाएंगे, मेन डेफिनेशन आ जाएगी, इनमें से कोई एक भी छोड़ के नहीं जानी। ये तमाम के तमाम आपने प्रिपेयर करनी है, डेफिनेशंस, यूनिट्स और फार्मूलाज। ठीक है, इनमें कोई चॉइस नहीं है। अगर अब बाकी आप ये जैसे थ्योरी छोड़ना चाहते हैं छोड़ दें ये वाली थ्योरी, लेकिन अब जैसे टाइप्स ऑफ मोशन है एक दफ़ा लॉन्ग में आ चुका है, शॉर्ट में तो आता ही आता है लेकिन लॉन्ग में आ चुका है, तो आ, आपने ये अच्छे से प्रिपेयर करना है। इसकी टाइप्स में vibratory motion, translatory, linear, random, ये तमाम आ, मतलब जो पिंक बॉक्सेस हैं वो तो आपने सारे प्रिपेयर करने हैं। स्केलर और इसमें वेक्टर्स में डिफरेंस, अगर आप टेबल बना लें कि स्केलर का और वेक्टर का, उनका डिफरेंस वन टू थ्री और एक एग्जाम्पल के साथ, तो ये अच्छे से प्रिपेयर करना आपने। देन डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में डिफरेंस, स्पीड, वेलोसिटी, इनकी यूनिट भी लाजमी होना चाहिए, एक्सेलरेशन इसका यूनिट मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसके बाद जो तीन डेफिनेशन वो हैं डेरिवेशन हैं इस चैप्टर में, वो आपने लाजमी करनी है, जिसके जिसमें ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ्स, ये फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, इसकी पूरी डेरिवेशन, सेकंड इक्वेशन उसी के नीचे है ये, और थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, ये first second and third equation of motion लाजमी प्रिपेयर करनी है। इसके बाद आप मूव करेंगे थर्ड चैप्टर पे।
Third chapter dynamics, again मैं एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि ये जो पिंक बॉक्सेस हैं इनमें से आपने कोई भी लीव नहीं करना, चाहे वो फोर्स का हो, वेलोसिटी का हो, एक्सेलरेशन का हो। जैसे ये फोर्स की डेफिनेशन है, नीचे इनर्शिया की डेफिनेशन है, इसके बाद ये मोमेंटम की डेफिनेशन, फार्मूला और मोमेंटम का यूनिट भी दिखा हुआ है, ये लाजमी प्रिपेयर करना है। अच्छा, न्यूटन का फर्स्ट लॉ, अच्छा ये नेट फोर्स की डेफिनेशन बहुत सारे बच्चे भूल के चले जाते हैं कि छोड़ देते हैं क्योंकि साइड पैच में, तो नेट फोर्स आपने लाजमी याद करनी है। फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन की डेफिनेशन, ये सेक, ये जो सेकंड लॉ है ये आपने लॉन्ग में तैयार करना है, ये कंप्लीट आना चाहिए आपको long, as a long question. Newton second law की डेफिनेशन, फार्मूला, डेरिवेशन और इसके यूनिट की डेफिनेशन, ये जो नीचे न्यूटन की डेफिनेशन है। इसके बाद आप लोगों ने मैस एंड वेट में difference, third law of Newton I think मुझसे स्किप हो गया, थर्ड लॉ भी आपने एज अ डेफिनेशन और प्लस उसकी एग्जांपल रॉकेट की या किसी भी चीज़ की कर लेंगे। अच्छा, difference between mass and weight, most important short, difference between mass and weight, ये थर्ड लॉ आ गया है, इसमें आप किसी भी चीज़ की एग्जांपल लिख दें, ठीक हो गया। अच्छा, ये tension and acceleration in a string के दो केसेस हैं, एक दो, में दोनों वर्टिकल हैं, ये लॉन्ग के लिए करने हैं आप बच्चों ने प्रिपेयर। ये दोनों वर्टिकल डायग्राम के साथ डेरिवेशन भी शामिल है। और अगले पेज पे ये सेकंड केस है जिसमें एक टेबल पे पड़ा हुआ और एक हैंग हुआ हुआ है, तो ये आपने लॉन्ग के लिए करना है। Okay, force and momentum short के लिए इंपॉर्टेंट है। एक तो फोर्स मोमेंटम अलग से था, लेकिन इसमें आपने रिलेशन बिल्ड करना है इनका, ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन है। अच्छा, ये most important law of conservation of momentum, इसमें आपने सबसे पहले आपने आइसोलेटेड सिस्टम की डेफिनेशन लिखनी है, यहाँ पे है, ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन की डेफिनेशन है पिंक बॉक्स में, ये डायग्राम बनानी है और देन आपने इसकी डेरिवेशन कर देनी है जो कि यहाँ से है, इनिशियल मोमेंटम से लेकर ये यहाँ तक आपके पास इसकी डेरिवेशन आ जाएगी। लेकिन जो ये, ये तो सारे बच्चे तकरीबन कर जाते हैं, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो छोड़ जाते हैं वो ये है कि इसी पैराग्राफ के नीचे यहाँ पे कंसिडर से लेकर consider a gun and bullet, ये इसकी एग्जांपल है लॉ ऑफ कंजर्वेशन की, गन एंड बुलेट वाली। ये आपने लाजमी प्रिपेयर करनी है क्योंकि पेपर में अक्सर वो ऊपर वाली डेरिवेशन नहीं आती है, इसकी एप्लीकेशन आती है गन एंड बुलेट वाली, तो आप लोगों ने ये एग्जाम्पल लाजमी करके जानी है, ठीक है, गन एंड बुलेट वाली, राइट। तो ये यहाँ से लेकर आपने ये इसकी डेरिवेशन हुई हुई है, अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है, तो ये लाजमी करनी है, राइट।
गन एंड बुलेट की एग्जांपल, फ्रिक्शन की डेफिनेशन, फार्मूला उसका, फ्रिक्शन को, अच्छा बैंकिंग ऑफ रोड का शॉर्ट, शॉर्ट क्वेश्चन आता है कि why outer edge of the road is kept slightly higher than the inner edge of the road. तो ठीक हो गया, ये क्वेश्चन आपने गूगल से सर्च कर लेना या यहाँ पे भी मिल जाएगा कि आउटर एज क्यों ऊपर रखा जाता है रोड का as compare to the inner edge. इसके बाद आप लोगों ने एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस को देख लेना, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है मेथड्स ऑफ रिड्यूसिंग फ्रिक्शन। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं मेथड्स के, कैसे रिड्यूस करते हैं फ्रिक्शन को, ये लाजमी प्रिपेयर करने हैं सब बच्चों ने। इसके बाद आ जाता है आपके पास सेंट्रीपिटल फोर्स, डेफिनेशन, फार्मूला करना है। और ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप बच्चों के लिए। चैप्टर फोर पे आते हैं, numericals के लिए और शॉर्ट क्वेश्चन के लिए अलग वीडियो बन जाएगी। Unit four, turning effect of forces. सबसे पहली चीज़ इसमें आपने जो लॉन्ग के लिए अच्छे से प्रिपेयर करनी है, अच्छा शॉर्ट क्वेश्चन के लिए head to tail rule, head to tail rule prepare करना है अच्छे से। देन आपने रेजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस लॉन्ग के लिए प्रिपेयर करना है। अब uh, परसों मैं एक बच्चे से uh, ये डिस्कस कर रहा था, तो लेकिन उसने कहा कि सर ये बहुत छोटा है शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन के लिए, तो आपने डेफिनेशन, डायग्राम, ये थ्योरी और ये प्रूफ करने के बाद आपने फोर्स की भी मेंशन कर देना है कि ये फोर्स कैसे निकालते हैं, determination of a force from its perpendicular components. तो ये अगले पेज पे हुआ हुआ है, ये भी मेंशन कर दें और लास्ट में एंगल निकालने का फॉर्मूला भी मेंशन कर दें जो हुआ हुआ है। तो तब जाके ये प्रॉपर लॉन्ग तब जाके ये प्रॉपर लॉन्ग क्वेश्चन में तब्दील हो जाएगा। Is that right? तो ओके, टॉर्क की डेफिनेशन, इसका फार्मूला ये एफ क्रॉस एल। इसके बाद आपने प्रिंसिपल, ये तो सारे पिंक बॉक्सेस आपने करने ही करने, इसमें तो कोई लीव कर ही नहीं सकते आप। लास्ट में इक्विलिब्रियम को आपने शॉर्ट के लिए तो प्रिपेयर करना ही करना है, लेकिन as a long question prepare करना है कि आपने इक्विलिब्रियम को डिफाइन करना है, उसके दो केसेस एक्सप्लेन करने हैं, यानी कंडीशन एक्सप्लेन करनी है कि पहली कंडीशन फोर्स की है कि तमाम फोर्सेस का सम जीरो आता है, उसके बाद तमाम टॉर्क्स का सम जीरो आता है, सेकंड कंडीशन, और उसकी टाइप्स जो अगले चैप्टर अगले पेज पे मेंशन है, जिसमें स्टेट्स, सॉरी स्टेबल, अनस्टेबल, तो ये कंप्लीट एक लॉन्ग बनता है जिसमें stable, unstable and neutral equilibrium आता है। जैसे अनस्टेबल आ गया और लास्ट में आ गया न्यूट्रल इक्विलिब्रियम, तो ये कंप्लीट एक लॉन्ग बनता है इक्विलिब्रियम का। तो as a long question prepare करना है इसको आपने।
Chapter number five most important as far as long question concern, कि ये लॉन्ग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रेविटेशन। चैप्टर फाइव में आपने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन लॉन्ग के लिए करना है prepare, Newton law of gravitation, ठीक। Mass of earth most important, ठीक हो गया, आपने ये डायग्राम के साथ करना है, ठीक है, इसकी वैल्यू ड्राइव करके आनी है। Variation of g with altitude, और ये मोशन ऑफ आर्टिफिशियल सैटेलाइट, ठीक हो गया। सिक्स चैप्टर पे आप आएंगे वर्क एंड एनर्जी पे। इसमें आप वर्क की डेफिनेशन, ये डेफिनेशन है इसकी, और इसके जो कंपोनेंट, ये डेफिनेशन आ गई, इसके फार्मूला, इसका यूनिट, ये इसकी दो तीन कन्वर्जन है कि किलो जूल में क्या होता है, इस तरह ये आपने लॉन्ग के लिए प्रिपेयर करना है। उसके बाद काइनेटिक एनर्जी और उसकी डेरिवेशन, काइनेटिक एनर्जी और उसकी डेरिवेशन आपने लाजमी प्रिपेयर करनी है। ये इसकी डेरिवेशन हुई हुई है, ये इंपॉर्टेंट है। पोटेंशियल एनर्जी की डेफिनेशन और इसकी चार, तीन चार स्टेप की डेरिवेशन है, ये ये प्रिपेयर करनी है आपने। कंप्लीट आप अभी प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे बिकॉज आप इतना टाइम नहीं है। Types of energy, mechanical, heat energy, इनके बारे में आपने कॉन्सेप्ट रखना है कि कौन कौन सी एनर्जीज होती हैं। अगर ये आ जाए तो आप इसको ताकि अटैम्प्ट कर सकें, इनके एटलीस्ट नाम भी आते हैं, sound energy, light energy. Last में इस चैप्टर के है पावर और एफिशिएंसी। अच्छा, ये आपने पैराग्राफ याद करके जाना है शॉर्ट के लिए, अक्सर आ जाता है Einstein mass energy equation, short के लिए प्रिपेयर करना है। और एफिशिएंसी की डेफिनेशन और पावर की डेफिनेशन और फार्मूला, ठीक हो गया, पावर की डेफिनेशन प्लस फार्मूला यूनिट के साथ। किसी भी क्वांटिटी का अगर यूनिट है और उसकी डेफिनेशन है तो वो आपने लाजमी करनी है। फिजिकल स्टेट्स ऑफ मैटर में आ जाएंगे सेवन पे। सेवन पे आप लोगों ने प्लाज्मा लाजमी करना है, फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर, इसका थोड़ा इंट्रो, थोड़ा पॉइंट्स, डेंसिटी के डेफिनेशन फार्मूला यूनिट, प्रेशर का डेफिनेशन फार्मूला यूनिट, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है seventh, pressure in liquids most important long के लिए। डायग्राम डेरिवेशन यहाँ से स्टार्ट हो रही है आपकी, ये छोटी डेरिवेशन है। पास्कल लॉ लॉन्ग के लिए इंपॉर्टेंट है आपके पास। आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल आएगा इसी चैप्टर में आपके पास, आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट है। देन आपके पास है प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटेशन, इतना नहीं है लेकिन आपने डेफिनेशन तो करके जानी ही जानी है। स्ट्रेस एनर्जी की डेफिनेशन, लेकिन एंड में है यंग मॉडुलस, ये लॉन्ग के लिए करके जाना है आपने इसकी डेरिवेशन के साथ। ठीक हो गया, ये डेरिवेशन के साथ करना है। इसके बाद thermal properties of matter, temperature की डेफिनेशन, हीट की डेफिनेशन, थर्मोमीटर के जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो लाजमी करनी है शॉर्ट के लिए प्रिपेयर। इसके बाद आपने ये कन्वर्जन सारी सीखनी है बच्चों, ये टेम्परेचर की जो कन्वर्जन है सेल्सियस से केल्विन, केल्विन से सेल्सियस, ये तमाम कन्वर्जन अच्छे से प्रिपेयर करके जानी है, मतलब फ़ारेनहाइट ये सब आनी चाहिए आपको। इस ये बाकी डेफिनेशन है, formula definition, formula derivation definition, heat capacity, specific heat capacity, latent heat of fusion, latent heat of vaporization होगा आगे। और एंड में आ जाएंगी दो डेरिवेशन जो कि आती हैं पेपर में, इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है लेंथ कॉन्ट्रैक्शन और वॉल्यूम। ये है यहाँ पे जी, ये लेट लीनियर थर्मल एक्सपेंशन, ये वाली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया, लीनियर थर्मल एक्सपेंशन सॉलिड्स की अगर आप ये प्रिपेयर कर लेते हैं तो जहाँ जहाँ पे एल और एल नॉट है, डेल्टा टी है, और आगे जाके वही सब कुछ होगा लेकिन वहाँ पे वी और वी नॉट आ जाएगा। तो वॉल्यूम थर्मल एक्सपेंशन और लेंथ थर्मल एक्सपेंशन इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग है। लास्ट चैप्टर में मूव करते हैं, पिंक बॉक्स से सारे करने हैं लेकिन लॉन्ग के लिए मैं इंडिकेट करवा देता हूँ क्या इंपॉर्टेंट है ट्रांसफर ऑफ हीट में। ये जो एक ही टॉपिक है थर्मल कंडक्टिविटी, ये लॉन्ग के लिए इंपॉर्टेंट है। ये इसकी डेफिनेशन, फार्मूला, नीचे इसके जो आ जाएंगे आपके पास ये तमाम फैक्टर्स आ जाएंगे और एट द एंड इसकी फार्मूला आ जाएगा और उसका यूनिट आ जाएगा। तो ये लॉन्ग के लिए आपने प्रिपेयर करना है। इस चैप्टर के दो ही न्यूमेरिकल हैं, वो दोनों कर लिएगा क्योंकि दोनों में से एक आ सकता है, बाकी सारी इसकी डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया, तो ये कंप्लीट इंपॉर्टेंट मार्क करवा दिए। जिन बच्चों के पास टाइम नहीं है वो अभी कम अज़ कम ये प्रिपेयर करें ताकि वो uh, अच्छे नंबर ले सकें।